ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं तुला राशी वालू हो जाओ तैयार क्यों कि अब आपको धनकी देवी मा लक्षमी कैसिर्वास से 27 जनवरी से 31 जनवरी यानि की जनवरी महा के अंतिम पाँच दिनों में पाँच बड़े लाब मिलेंगे और साथ शाथ इन पाँच दिनों में आपको पाँच अच्छी बड़ी खबर मिलेंगी ज पाँच दिनों में बन रहे धनलक्षमी प्रापतियोग अमरत्सिदियोग और दो राजयोग में आपकी किस्मत माव लक्षमी कैसिरवास से इन पाँच दिनों में चमखने वाली है जा दोस्तो मालक्षमी का सिर्वास से आपके लिए जनवरी माह के ये अंतिम पांच दिन बहुती अच्छे दिन रहने वाले हैं जा दोस्तों आपको बता दें इन पांच दिनों में आपको मालक्षमी का असिरवास से अनेक प्रकार के लाब धनलाव और बड़ी बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होने वाली है जो कि इन पांच दिनों में ग्रह नक्सत्रों की जो इस्तिती है वह पूर्ण रूट से आपके पक्षमे साबित होने वाली है जो कि आपके लिए इन पांच दिनों में राज योग का निर्मान कर रही है जिससे की यह है समय जो पांच दिनों का समय है आपके लिए अत्यन्त लाबकारी और भहुती भाग्या शालिशा में शाबित होगा जा दोस्तों मालक्षमी का सिर्वास से यह वह समय होगा जब आपके सभी मनों कामने पूर्ण होने वाली हैं जा दोस्तों आज किस वीडियो में आपके 27 जनवरी से 31 जनवरी यानि की इन 5 दिनों के शंपून और इक राशी फल के बारे में बताने वाले हैं वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत महत्पपून हैं और अन्त तक इस वीडियो को आप बिना इसकिप किये बिना काटे पूरा देखें दोस्तों वीडियो का अगे शुरू करें सबसे पहले आप से रिक्वेस्ट करते है मालक्षमी के सच्चे बक्त इस वीडियो को इक लाइक अभी करें और कमेंट स्बुक्ष में जे मालक्षमी आप शीते प्राप्त हैं हो सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मालक्षमी के असिर्वास से आपके लिए 27 जनवरी से 31 जनवरी यानि किन 5 दिनों का य दोस्तों यह समय आप अपने वहवार तथा म्रदु भासिता द्वारा खराब संबंदों को सुधार ने में सफल रहेंगे आपकी सकारात्मक सोच जैसे भाग्य की अपेक्षा कर्म पर विश्वास करना आपके लिए श्वाबाविक ही उत्तम परिस्तितियां उत्पन करेग घर में कोई धर्मिक आयोजन भी हो सकता है दोस्तों यह समय पिछले कुछ समय से चली आ रही बादाओं को दूर करने में आप सफल रहेंगे जिससे आप में आत्म संतुष्टी का भाववी रहेगा राजनितिक वे सामाजिक गत्य विदियों में विसेस योगदान रहेगा एक खास मुकाम भी आपको इस समय हासिल होगा समय मान वे प्रतिश्टा वर्दक है धर्म कर्म वे आध्यत्मिक कार्रो के प्रती रुची रहेगी वे विसे धर वे दुनियादारी के बीच बहतरीन संतुलन बना कर रखेंगे दोस्तों यह समय उधार दिये हुए किसी पैसे का कुछ हिस्सा आपको वापस मिल सकता है अपनी दिन चरिया को विविस्तित रखते हुए अपनी विसेश प्रतिबा को जागरित करने में समय व्यतीत होगा विसेश कर ग्रहनियां स्वैम को साबित करने में सफल रहेंगी विध्यार्तियों को अपनी परिक्षा में सफल त खुशी रहेगी दोस्तो अपने उसुलों वे सिद्धान्टों के साथ किसी भी तरह का समझोता ना करना आपको मजबूत बनाकर रखेगा दोस्तो यह समें अपनी समझबूज वे बुद्धि मता के दुआरा अपने कारों को सुचारों रूप से संपन्द करने में आप सफल रहेंगे कार को योजनाबद तरीके से करना आपको विसेश सफलत प्रदान करेगा घर में मित्रों या महमानों का आगमन होगा तथा सभी सदस्य से आप से मेल जोल का लुप्त उठाएंगे दोस्तों साती साथ इस समय कभी कभी आपका मन मोजी स्वभाब दूसरों के लिए परिशानी का कारण बन सकता है घर में परिवारिक सदस्यों के साथ किसी छोटी सी बात को लेकर गलत फहमी उत्पन हो सकती है जिसकी वज़े से किसी बाहरी व्यक्ती का हस्त छेप हो सकता है दोस्तों यह समय ध्यान रखिये कि कोई अपना ही नजिदी की मित्र दोका या फि केरियर के प्रती लापरवाही भविश्य के लिए नुकसान दैक रहेगी इसलिए सावधानी रखना आपके लिए अतियावशक है दोस्तों यह समय किसी नजदी की मित्र की नकारात्मक गतिविदी से आपको आगात या फिर धक्का लग सकता है गाड़ी या मकान संबंदित कागजाद आप बहुती समाल कर रखें दोस्तों कभी कभी किसी विसेस विसे को गहराई से जानने की इक्छा आपको अपने लक्षे से भटका सकती है थोड़ा सावधान रहें परन्तु जादा आत्मक केंद्रित होने से इसका नकारात्मक असर आपके व्यक्तिकत तथा पर इने वहवार को सयमित बना कर रखना आपके लिए अति आवशक हैं दोस्तों यह समय अपने भाई भेनों के साथ संबंद मधुर बना कर रखें तो कि किसी प्रकार की कहा सुनी हो सकती है विद्यार्तियों का ध्यान अपनी पढ़ाई से बटक कर व्यर्थ के कारों में लग स खराब हो सकता है अपने स्वयभाब को सहज वे संतुलित बना कर रखें क्योंकि गुस्से से परस्तितियां और अधिक बिगड़ सकती हैं कानूनी काम में भी आप ना उल्जे साफधान रहें दोस्तों बात करें लव लाइफ के नजरिये से तो यह समय पती-पत्नी के नजदी किया बढ़ेंगी विवा संबंदित कारों में वेस्थता भी बनी रहेंगी दोस्तों साथि साथ अत्यादिक वेस्थता के कारण परिवार पर आप ध्यान नहीं दे पाएंगे परन्तु जीवन साती का सयोग परिवारिक वातावरण को उचित बना कर रखेंगा पत किसी बात उजागर हो सकती है जिससे आप गोपनियं रखना चाते थे वेवेशायक कार रहें अभी लंबित ही रहेंगे नोकरी पेसा लोगों को भी ऑफिस से संबंदित कोई भी नजदी की यात्रा करनी पड़ सकती है जिससे आपको अधिक लाब पहुंश सकता है दोस्तो कामिया भी भी हासिल होगी दोस्तो किसी के साथ शाजेदारी करते समय नुकसान फायदे की इस्तितियों पर भी अवश से विचार विमर्स करें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो साथी साथ इस समय किसी प्रिक्टार की व्यवसाई के प्रतिस परदा में आपकी हार हो सकती है परन्तु इस तनाव को आप अपने उपर हावी होने ना दें तता धहरे पूरवक अपने अन्य कारों के प्रति समर्पित रहें अवश्य ही आपको सफलता प्राप्थ कुछ रुकावटे आ सकती हैं जिनकी वज़े से ओडर आदी पूरा करने में विलंब हो सकता है करमचारियों की गतिविद्यों को आप नजर अंदाज ना करें वे लोग किसी प्रकार की राजनिती उत्पन कर सकते हैं साफधान रहें दोस्तों साथ साथ यह समय मसीनरी वे ते पर सम्मंदित कारों को पूरी तरह विवस्तित रखना आपके लिए अति आवशक है किसी प्रकार की इंक्वारी आदी बैठ सकती हैं सावधान रहें दोस्तों साथ यह साथ खान पान से सम्मंदित विवसाएं धीरे धीरे विवस्तित होंगे अपने काम के क्वालटी में औ और अधिक सुधार लाने की आपको आवशक्ता है जो आपके लिए बहुती फैदेबंद साबित होगा दोस्तो बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय आपका स्वास्थ उत्तम रहेगा किसी प्रकार की चिंता आप ना करें वाहन या मसीन सम्मंदित उपकरणों का सा अवधानी पूरवक आप उपियोग करें क्योंकि किसी प्रकार की चोट या फिर एक्सिडेंट की आसंका बन रही हैं दोस्तों साथी साथ यूरीन इंफेक्शन जैसी समस्या उत्पन हो सकती हैं तरल प्रधार्तों का अधिक से अधिक आप सेवन करें गलत खान पान की वज होती अच्छा रहेगा